What do you want from me? Why do you care for me? What do you know?
Soni की madame web इस फ़िल्म का ट्रेलर आ चुका है और इस ट्रेलर के ऊपर मैंने सेकंड चैनल पे रिएक्शन भी किया है। अगर आप लोगों ने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना, अपलोड हो चुका है। वैसे अभी के लिए ये ट्रेलर मुझे अच्छा लगा, बहुत अच्छा तो नहीं कह सकते क्योंकि इससे पहले मोबियस का भी ट्रेलर हमें अच्छा लगा था और उसके साथ क्या हुआ हमें पता है, इसलिए मैं थोड़ा सा होल्ड बैक करके हूँ अपने इमोशंस को। बट हाँ, नो डाउट ये ट्रेलर सच में अच्छा है और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट के साथ हमें दिखाया जा रहा है, जैसा हम लोगों ने इससे पहले किसी भी स्पाइडरमैन की फ़िल्म में नहीं देखा है, इसलिए थोड़ा सा यूनिकनेस तो है इसमें जो आप लोगों को थोड़ी सी फाइनल डेस्टिनेशन वाली वाइब्स देंगी। और अगर आप लोगों ने फाइनल डेस्टिनेशन की फ़िल्में देखी है तो मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ आपको पता ही होगा। वेल, अभी ट्रेलर पे आते हैं और डिटेल में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना। और हाँ, इस वीडियो में हम लोग इसके बारे में भी बात करेंगे कि क्या इस फ़िल्म में हमें स्पाइडरमैन देखने को मिलेगा। सो वीडियो को पूरा देखना, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। सो ट्रेलर के स्टार्टिंग में ही हमें dakota johnson की madame web four star diner में जाते हुए नजर आती है, जहाँ पे तीन लड़कियां बैठी होती है और ये तीनों ही लड़कियां स्पाइडर वुमेन्स है, जिसमें से सिडनी स्वीनी जूलिया कारपेंटर वाली स्पाइडर वुमन है, सेलेस्टे ओकॉनर मैटी फ्रैंकलिन वाली स्पाइडर वुमन है और इजाबेला मर्सेड आन्या कोराजोन वाली स्पाइडर वुमन है। जिसमें से अगर आप लोगों को एक चीज नहीं पता तो मैं बता दूं कि मैटी फ्रैंकलिन वाली जो स्पाइडर वुमन है वो डेली ब्यूगल के जे जोना जेमसन की भतीजी है। सो मे बी हो सकता है कि हमें इस फिल्म में जे जोना जेमसन का कैरेक्टर भी नजर आए। मतलब जो इंसान स्पाइडरमैन को इतना हेट करता है उसकी खुद की भतीजी एक स्पाइडर वुमन है, मतलब आयरनी देख रहे हो। खैर, उसी स्टार्टिंग के सीन में हमें एक स्पाइडरमैन जैसा ही कैरेक्टर नजर आता है, यानी कि उसका जो कॉस्ट्यूम है वो बिल्कुल ही स्पाइडरमैन से मैच करता है। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि वो स्पाइडरमैन नहीं है, वो इजीकियल सिम्स है जो कॉमिक्स में एक बिजनेसमैन रह चुका है और उसकी जो एबिलिटीज है वो स्पाइडरमैन से बहुत हद तक सिमिलर है। यानी जैसे स्पाइडरमैन के पास स्पाइडी सेंसेस है, वॉल पे वो चिपक सकता है, तो ये दोनों ही एबिलिटीज इजीकियल सिम्स के पास भी है। बस स्पाइडरमैन और इस विलन में डिफरेंस ये है कि ये विलन स्पाइडरमैन जैसे वेब शूट नहीं कर सकता। वेल, उस सीन में इजीकियल सिम्स madame web को मार देता है, लेकिन madame web पास्ट में चली जाती है और कहती है कि फिर से ट्राई करते हैं। वेल, बहुत लोगों को लग रहा होगा कि क्या madame web के पास टाइम ट्रेवल वाली एबिलिटीज है जैसा हमें ट्रेलर में दिखाया जा रहा है। तो मैं बता दूं कि कॉमिक्स में madame web के पास ऐसी कोई एबिलिटीज नहीं है, बस उसके पास साइकिक और टेलीपैथिक पावर्स है जिसकी मदद से वो स्पाइडरमैन या फिर स्पाइडरमैन से सिमिलर कैरेक्टर्स के साथ कॉन्टेक्ट कर सकती है। और हाँ, एक एबिलिटी ये भी है जिसे हमें बहुत बार कॉमिक्स में दिखाया गया है या फिर कह लो कि एनिमेटेड सीरीज में दिखाया गया है कि madame web मल्टीवर्स के थ्रू ट्रैवल कर सकती है, पोर्टल्स बना सकती है। सो ऑब्वियस सी चीज है, हो सकता है कि मल्टीवर्स के साथ कनेक्शन उसका madame web इस फिल्म में भी हमें दिखाया जाएगा। वेल, इसी के बाद हमें ट्रेलर में दिखाया जाता है कि dakota johnson की madame web को इस फिल्म के अंदर एबिलिटीज और पावर्स कैसे मिली, जहां पे हमें दिखाया गया है कि dakota johnson का कैरेक्टर एक आदमी को कार से बचाने की कोशिश करती है, उसे बचा भी लेती है, लेकिन खुद उस कार में फंस जाती है और कार ब्रिज से नीचे गिर जाती है और I think उसी समय उसकी पावर्स ट्रिगर हो जाती है। मतलब मुझे तो लगता है कि उसके पास पहले से ही वो पावर्स थी, लेकिन उस एक्सीडेंट की वजह से वो पावर्स ट्रिगर हो गई, उसका यूज वो अब कर सकती है। जहां पे हमें फ्लैशबैक में ये भी दिखाया जाता है कि एक प्रेग्नेंट औरत एक बच्चे को पानी के अंदर पकड़ के है, जिस बच्चे को बहुत से लोग पीटर पार्कर कह रहे हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने इससे पहले भी बताया था ना कि इस फिल्म में हमें पीटर पार्कर की मॉम दिखाई जाएगी जो प्रेग्नेंट होगी और पीटर पार्कर उनकी पेट में होगा, जिसकी वजह से I guess सबको लग रहा है कि ये जिसका बर्थ हो रहा है ये पीटर पार्कर ही है। अब देखो ये पॉसिबिलिटी तो है, लेकिन मुझे यहाँ पे लगता है कि वो dakota johnson का कैरेक्टर यानी कि madame web का ही बचपन है, हमें कुछ पास्ट वाली चीजें दिखाई जाएगी जो उसके मॉम के साथ कनेक्ट होगी। और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस ट्रेलर में हमें यह भी बताया गया है कि dakota johnson के कैरेक्टर की मॉम और इस फिल्म का विलन यानी कि एजिकेल सिम्स अमेज़न के जंगलों में गए थे, जिन जंगलों में madame web की मॉम मर जाती है और कहीं ना कहीं इन सारी चीजों का कनेक्शन dakota johnson के कैरेक्टर के बचपन से होगा। और अभी जो एक्सीडेंट हुआ है कार वाला, उसकी वजह से madame web की पावर्स ट्रिगर हुई है, जिसकी वजह से उसे विजन्स आ रहे हैं, वो अभी फ्यूचर देख सकती है। लेकिन अभी तक हमें ये क्लियर नहीं है कि dakota johnson का कैरेक्टर फ्यूचर में ट्रैवल कर सकता है या फिर सिर्फ फ्यूचर देख सकता है, क्योंकि इस ट्रेलर के कुछ सीन्स को देख के ऐसा लग रहा है कि फाइनल डेस्टिनेशन में हमने जैसा देखा था, यानी कि पहले कैरेक्टर फ्यूचर जी लेता है लेकिन फिर उसे पता चलता है कि एक्चुअली में वैसा अभी तक हुआ नहीं है, बस वो एक विजन था जो सच होने वाला है। तो I guess वैसा ही कुछ madame web के साथ भी इस फिल्म में होने वाला है, जिसकी वजह से मुझे लग रहा है कि madame web इस फिल्म में फ्यूचर में ट्रैवल तो नहीं करेगी, लेकिन उसे फ्यूचर के विजन्स आएंगे जिसे वो जिएगी और बाद में उसे करेक्ट करने की कोशिश करेगी। और साथ ही हमें इस ट्रेलर को देख के ये भी पता चलता है कि इस फिल्म का जो विलन है वो dakota johnson के कैरेक्टर को बताता है कि तुम्हें कोई भी आइडिया नहीं है कि ये तीनों लड़कियां अगर जिंदा बची तो फ्यूचर में क्या होगा, यानी कुछ बड़ा कांड होने वाला है जिसके बारे में इस विलन को पता है और उसी कांड को होने से वो प्रिवेंट करना चाहता है इन तीनों ही स्पाइडर वुमन्स को जान से मार के। वेल, इससे हमें ये तो अंदाजा आ जाता है कि इस फिल्म के विलन के पास भी madame web जैसी ही पावर्स है, उसे भी madame web जैसे ही फ्यूचर के विजन्स आते होंगे जिसकी वजह से उसे फ्यूचर के बारे में पता है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि तीनों ही स्पाइडर वुमन्स अपने अपने कॉस्ट्यूम में हैं, लेकिन खास करके मैटी फ्रैंकलिन के स्पाइडर वुमन के कॉस्ट्यूम को देख के आप लोगों को स्पाइडरमैन के आयरन स्पाइडर कॉस्ट्यूम की याद आई होगी। बट यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज क्लियर कर दूं कि मैटी फ्रैंकलिन के स्पाइडर वुमन को ही कॉमिक्स के अंदर वैसे एक्स्ट्रा लेग्स पहले दिए गए थे, स्पाइडरमैन को तो वो बाद में मिले। फिर ट्रेलर के एंड में हमें एक चेसिंग सीन दिखाया गया है जहां पे ये तीनों लड़कियां और madame web एक व्हीकल में इस विलन से भाग रहे हैं और जिस तरीके से विलन जंप कर रहा है उससे जैसा कि मैंने कहा था कि वो वेब शूट नहीं करता, इसीलिए वो जंप करके उनके पीछे पड़ा है और नो डाउट वहां पे वो बिल्कुल ही स्पाइडरमैन जैसा लग रहा है। और उसी सीन में जब madame web अपनी पावर्स का यूज करती है तो उसका फ्यूचर वाला जो विजन है वो वेब्स के थ्रू जो जाते हुए हमें दिखाया गया है वो सच में बहुत ही अच्छा था। और हाँ, इस ट्रेलर में हमें ये जो कैरेक्टर दिखाया गया है, कहा जा रहा था कि ये कैरेक्टर पीटर पार्कर के अंकल है जो स्पाइडरमैन की हर मूवी में मर जाते हैं स्पाइडरमैन को एक लेसन सिखाने के लिए। बट I guess अभी वो इस फिल्म में नहीं मरेंगे क्योंकि पीटर पार्कर इस फिल्म में अभी तक पैदा भी नहीं हुआ, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा था कि ये फिल्म पीटर पार्कर के पैदा होने से पहले के टाइमलाइन में सेट है। मे भी हो सकता है कि पीटर पार्कर या फिर स्पाइडरमैन हमें madame web के पोस्ट क्रेडिट सीन में नजर आए, क्योंकि ऑब्वियसली स्पाइडरमैन को भी तो सेट करना पड़ेगा ना, क्योंकि इतने सारे विलन्स को ये लोग सेट कर रहे हैं तो स्पाइडरमैन सेट नहीं होगा तो लड़ेंगे किससे ये लोग। या फिर हो सकता है कि madame web की जैसे एबिलिटी है उसे फ्यूचर के विजन्स आते हैं तो हो सकता है कि उन विजन्स के अंदर हमें पीटर पार्कर नजर आए या फिर स्पाइडरमैन नजर आए। देखो, होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है अगर सोनी चाहे तो। वेल, ट्रेलर का ब्रेकडाउन तो यहाँ पे खत्म हो गया, लेकिन ट्रेलर के अंदर जो हमें एक्शन सीन्स की झलक दिखाई गई है उससे तो लग रहा है कि फिल्म के एक्शंस तो बहुत ही तगड़े होने वाले हैं। एक तो तीन तीन स्पाइडर वुमन टीम अप कर रही है और ऊपर से madame web अपनी एबिलिटीज का भी यूज कर रही है, तो एक्शंस तो हमें कूल और यूनिक नजर आएंगे ही। ट्रेलर तो मुझे सच में अच्छा लगा और मैं इस फिल्म के लिए एक्साइटेड भी होना चाहता हूँ, लेकिन फिर भी मैं अपनी होप्स को थोड़ा सा नीचे ही रखूंगा क्योंकि अभी भी इस फिल्म की स्टोरी जो भी हमें ट्रेलर में नजर आ रही है वो बहुत सिंपल लग रही है, जिसकी वजह से थोड़ा सा डर ये भी है कि इस फिल्म का हाल मॉर्बियस जैसा ना हो, इसलिए एक्साइटमेंट को थोड़ा सा कंट्रोल में रखना पड़ेगा। देखना तो है ही इस फिल्म को, एक्साइटेड भी हो अंदर से, लेकिन थोड़ा सा कंट्रोल में, क्योंकि मैं डिसअपॉइंट तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहता। वेल, आपको ये ट्रेलर कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना। साथ ही अगर आप लोगों को इस वीडियो में से थोड़ा सा भी कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि अभी what if season 2 के ट्रेलर के ऊपर भी बात करनी है तो उसके ऊपर भी बात करेंगे, तो बेल आइकन दबा देना, उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाएगा। वेल, इसके अलावा मैंने कल लोकी के रिटर्न को लेके एक वीडियो बनाया था कि अब मल्टीवर्स को लेके फ्यूचर में क्या होगा और लोकी उन सब में कहाँ एग्जिस्ट करेगा, इसके ऊपर मैंने डिटेल में बात की है, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, टैप करो और देख लो। सो मिलता हुआ ऐसी किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.